Hello dear friends, RUDRAINSTITUTE आपका स्वागत करता है। आज हम छत्तीसगढ़ की सिंचाई परियोजनाओं पर आपके समक्ष प्रकाश डाल रहे हैं। छत्तीसगढ़ में जल संसाधन और सिंचाई एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसलिए इसे छोटे-छोटे अनेक वीडियो में वर्गीकृत करके रोचक रूप से आपके समक्ष प्रस्तुत करने का निर्णय लिया। इस कड़ी में पार्ट वन छत्तीसगढ़ में सिंचाई परियोजना हम आपके समक्ष रख रहे हैं। आइए मानचित्र में देखते हैं। छत्तीसगढ़ में सिंचाई परियोजना राज्य निर्माण के समय जहां राज्य में कुल सिंचित भूमि तेरह दशमलव चार शून्य लाख हेक्टेयर, thirteen point thirteen point four zero lakh hectare थी, जो प्रतिशत में 23.15 थी। वही शासन के निरंतर प्रयासों से सिंचित भूमि का रकबा निरंतर बढ़ता रहा। नवीनतम स्थिति में दिसंबर 2019 की स्थिति राज्य में कुल सिंचित भूमि का रकबा 21.02 लाख हेक्टेयर अर्थात कुल बोया गया क्षेत्र का 36.88% हो गया। वर्तमान सरकार इस क्षेत्र को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए दशकों से लंबित राज्य की प्रस्तावित सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना बोधघाट परियोजना को मूर्त रूप देने में लगी हुई है। इसके अलावा हमारी वर्तमान राज्य सरकार राज्य की अपनी फ्लैगशिप योजना के तहत नरवा, गरवा, घुरवा, बारी योजना के तहत, जिनमें मुख्यतः नरवा राज्य में छोटे-छोटे जल स्रोतों अर्थात नदी नालों पर एनिकेट निर्माण कर स्थानीय जल संरक्षण को जन सहयोग के माध्यम से बढ़ावा दे रही है। दोस्तों, आपके समक्ष जो चार्ट दिख रहा है इसमें राज्य में सिंचाई, irrigation of the state, contribution, योगदान की दृष्टि से राज्य में सिंचाई का प्रतिशत इस प्रकार है। नहरों के द्वारा सिंचाई 49.05%, नलकूप या ट्यूबवेल के माध्यम से सिंचाई 43.48%, तालाबों के माध्यम से सिंचाई 2.24%, कुओं के माध्यम से सिंचाई 1.4% तथा मिसलेनियस या अन्य स्रोतों के माध्यम से 4.10%। दोस्तों, ये आंकड़े जो हम आपके समक्ष रख रहे हैं ये कृषि संख्या 2018 के अनुसार है।
लेकिन नवीनतम स्थिति में आपको ध्यान रखना है कि राज्य में सिंचाई के विभिन्न साधन और उनका प्रतिशत में योगदान ये चार्ट काफी महत्वपूर्ण है, अतः इसे हमेशा ध्यान रखेंगे। आइए आगे बढ़े। सिंचाई परियोजनाएं आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार, इकोनॉमिक सर्वे 2019-20 जो कि राज्य विधानसभा में माननीय मुख्यमंत्री प्रस्तुत करते हैं, उसके अनुसार हम इस चार्ट में आकार, निर्मित, निर्माणाधीन परियोजनाओं को प्रस्तुत कर रहे हैं। बृहत परियोजनाएं, ह्यूज प्रोजेक्ट 8 हैं, जबकि 4 निर्माणाधीन हैं। मध्यम परियोजनाएं 37 हैं, निर्मित हैं और एक निर्माणाधीन है, 37 एंड 1। स्मॉल प्रोजेक्ट, लघु परियोजनाएं 2395, 2395 और निर्माणाधीन है 369, 369। एनिकेट और स्टॉप डैम निर्मित हैं 718, जबकि निर्माणाधीन है 145, 145। राज्य में जल संसाधन के संदर्भ में दो पक्ष बहुत महत्वपूर्ण है। पहला सतही जल, वाटर फेस, दूसरा भूजल, लैंड रिजर्व। धरातल, धरातली जल या सतही जल वह जल है जो पृथ्वी की सतह पर नदियों, झीलों, तालाबों और आर्द्र भूमियों में संचित होता है। इसके राज्य में कुल मात्रा 48,296 मिलियन क्यूबिक मीटर है, जो कि उपयोग में लाया जा रहा है। दोस्तों, इसी प्रकार भूजल जो हमारा भूगर्भी जल है, भूजल या भूगर्भी जल धरती की सतह के नीचे चट्टानों के कणों या अंतरावकाश या रंध्रावकाशों में विभिन्न प्लेटों के मध्य मौजूद होता है, उसे हम भूजल कहते हैं। कुल मात्रा 11,630 मिलियन क्यूबिक मीटर, जिसमें उपयोग में लाया जा रहा है 5,120 मिलियन क्यूबिक मीटर। भूजल की दृष्टि से विभिन्न श्रेणियों में विकास खंड। दोस्तों, हमारे राज्य में जो ब्लॉक हैं उनकी संख्या 146 है, जिन्हें हम हिंदी में विकास खंड कहते हैं। राज्य के 146 विकास खंडों में भूजल की स्थिति या भूगर्भी जल की स्थिति और श्रेणी इस चार्ट के समक्ष आपके समक्ष है। जिसे सुरक्षित श्रेणी में विकास खंड 122 है, मतलब यहां पर हमें भूगर्भी जल में चिंता करने की आवश्यकता नहीं है और पर्याप्त है। 146 में 122 विकासखंड सुरक्षित श्रेणी में आते हैं, जबकि आंशिक संकट, ऐसे जो खतरे में पड़ सकते हैं, ऐसे विकासखंडों की संख्या 22 है। संकटपूर्ण, जहां जल का संकट है, क्राइसिस है, ऐसे विकासखंडों की संख्या 2 है। अत्यधिक दोहन से संदर्भित अभी वर्तमान में ऐसी स्थिति नहीं आई है, इसलिए कोई भी विकासखंड नहीं है। सर्वाधिक शुद्ध सिंचित सिंचाई स्रोत और जिला।
हमारे राज्य में जो 28 जिले हैं उनमें से नहरों से सर्वाधिक सिंचाई जांजगीर चांपा में होती है, जबकि ट्यूबवेल या नलकूप से सर्वाधिक सिंचाई रायपुर जिले में होती है। तालाबों से सिंचाई के मामले में वर्तमान स्थिति में जशपुर का स्थान अग्रणी है, जबकि कुएं से सिंचाई में दंतेवाड़ा है, जबकि कुल योग अर्थात सकल सिंचित भूमि जांजगीर चांपा में सर्वाधिक है, जांजगीर चांपा में सर्वाधिक है। आइए जिलेवार सर्वाधिक और न्यूनतम सिंचाई जिले, संपूर्ण फसलों के क्षेत्रफल से सिंचित क्षेत्रफल का प्रतिशत। सर्वाधिक सिंचित जिले जांजगीर चांपा 80 प्रतिशत भाग, रायपुर 77 या 77 परसेंट, दुर्ग 70 परसेंट। अर्थात दोस्तों सर्वाधिक सिंचित जिले राज्य के तीन जिनको आपको क्रमशः दिमाग में रखना है, जांजगीर चांपा, रायपुर और दुर्ग। जबकि न्यूनतम सिंचित तीन जिलों में दंतेवाड़ा, सुकमा और नारायणपुर का स्थान आता है। जहां दंतेवाड़ा शून्य प्रतिशत सिंचित है, सुकमा और नारायणपुर में एक एक प्रतिशत भाग सिंचित क्षेत्र में आता है। फसलों के निराबोया क्षेत्र, नेट कल्टीवेटेड इरिगेटेड एरिया में सिंचाई का परसेंटेज। तो दोस्तों ये शब्द हिंदी में कई बार आता है निरा, निरा के लिए एग्जैक्ट वर्ड है नेट एरिया कल्टीवेटेड और इरिगेटेड। तो दोस्तों इस श्रेणी में सर्वाधिक सिंचित निरा कृषि भूमि रायपुर पचासी प्रतिशत है, जांजगीर चांपा अस्सी प्रतिशत है, धमतरी छिहत्तर प्रतिशत है। न्यूनतम सिंचित जिलों में वही क्रम है, दंतेवाड़ा, सुकमा और नारायणपुर। राज्य की प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं, तथ्यात्मक विवेचन। राज्य की जीवन रेखा Mahanadi को कहते हैं। Mahanadi पर विश्व बैंक की सहायता से 1975 और 78 के दौरान कई परियोजनाओं के निर्माण के लिए प्रोजेक्ट तैयार किए गए। उस समय हमारे राज्य के मुख्यमंत्री माननीय दिवंगत श्यामाचरण शुक्ला थे। श्यामाचरण शुक्ला के प्रयासों से ही Mahanadi परियोजना निर्माण हुआ। इसलिए श्यामाचरण शुक्ल जी को छत्तीसगढ़ का भागीरथी भी कहा जाता है। तो राज्य में जो Mahanadi सिंचाई परियोजना है, आइए इस पे हम प्रकाश डालते हैं। विश्व बैंक की सहायता से राज्य में Mahanadi कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया। इसके तहत धमतरी, गरियाबंद, महासमुंद, रायपुर और कांकेर में बांध बनाए गए और उनसे नहरें निकाल कर सिंचाई की सुविधा का विस्तार किया गया। इस क्रम में रविशंकर परियोजना 1978, इसे गंगरेल डैम भी कहा जाता है। राज्य का हीराकुंड रविशंकर जलाशय को कहा जाता है, जो धमतरी जिले में स्थित है।
इसे ही गंगरेल बांध भी कहते हैं। इस बांध से नहरें निकालकर धमतरी, गरियाबंद, रायपुर, बलौदाबाजार जिलों में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई गई है। भिलाई स्टील प्लांट को भी यहां से जल आपूर्ति की जाती है। तो दोस्तों, राज्य का सबसे बड़ा बांध है रविशंकर जलाशय, धमतरी में स्थित है और ये Mahanadi परियोजना के तहत विश्व बैंक के द्वारा निर्मित राज्य की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना। इसके अलावा रूद्रीबैराज 1912-15 में इस बैराज का निर्माण किया गया। दोस्तों, Rudri बैराज और कंडेल नहर सत्याग्रह आपने ऐतिहासिक खंड में पढ़ा होगा। कंडेल नहर जिसमें भाग लेने के लिए माननीय महात्मा गांधी जी छत्तीसगढ़ आए थे। इसी Rudri बैराज धमतरी के Rudri नामक स्थल पे स्थल पे इस बैराज का निर्माण किया गया है। इससे एक छोटा जल विद्युत संयंत्र भी लगाया गया है। मॉडमसिल्ली जलाशय, यह राज्य का सबसे बड़ा साइफन डैम है। 1923 में निर्मित किया गया। इसका नामकरण हाल ही में राज्य शासन ने यहाँ के सुप्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी दिवंगत छोटेलाल श्रीवास्तव जी के नाम पे किया है। दोस्तों, मन में प्रश्न आता है कि साइफन डैम क्या होता है। ऐसा बांध जिसमें जल के निकासी के लिए बड़े गेटों का निर्माण ना करके उसके निर्माण के समय उसमें कुछ ऐसे कोणीय स्तर बनाए जाते हैं कि अतिरिक्त जल छलक कर निचले स्तर पे आ जाए, उससे निचले स्तर पे आ जाए, जिससे बांध को खोलने और मेंटेन की प्रॉब्लम ना रहे। तो साइफन डैम राज्य का मॉडमसिल्ली जलाशय, जिसका नया नामकरण है छोटेलाल श्रीवास्तव परियोजना। Dudhawa या दुधवा जलाशय उन्नीस सौ पैंसठ में कांकेर धमतरी के सीमांत क्षेत्र में Dudhawa जलाशय का निर्माण Mahanadi पे किया गया और यह एक राज्य की बृहद परियोजना है। और ये भी कह सकते हैं हम कि दंडकारण्य के पठार से लगी हुई कौन सी परियोजना है जो Mahanadi पर निर्मित है? Dudhawa जलाशय। आइए इस क्रम में नेक्स्ट आगे बढ़ें तो आपके समझ ये जो नक्शा दिखाई दे रहा है छत्तीसगढ़ के मानचित्र में RUDRAINSTITUTE आपको संभाग के तहत क्रमशः रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग, बस्तर संभाग, बिलासपुर संभाग, सरगुजा संभाग और वहां की सिंचाई परियोजना पर प्रकाश डालेगी। आपके समक्ष जो आज का चार्ट है इसमें हम रायपुर संभाग की सिंचाई परियोजनाएं, वहां के बैराज, वहां के जलाशय और वहां जलप्रपात को आपके समक्ष रखें। आपके समक्ष जो चार्ट है यह रायपुर संभाग का है, जिसमें आपके समक्ष सबसे उत्तर में देखेंगे तो बलौदा बाजार जिले में बलार परियोजना स्थित है। बलार नाले पे बलौदा बाजार के कसडोल विकासखंड में स्थित है। राज्य शासन ने विगत दिनों इस परियोजना का नाम यहाँ के सुप्रसिद्ध राजनेता कन्हैयालाल शर्मा जी के नाम पे किया गया। कन्हैयालाल शर्मा परियोजना किसका नाम पड़ गया दोस्तों? बलार परियोजना। बलौदा बाजार जिले में ही बारनवापारा अभ्यारण्य स्थित है। बारनवापारा अभ्यारण्य में बलमदेई नदी प्रवाहित होती है।
बलमदेई नदी पर बरनवापारा अभ्यारण्य में तुरतुरिया के निकट देवधारा जलप्रपात है। दोस्तों, सिंचाई परियोजनाओं में हम पर्यटन को जोड़ते हुए जलप्रपात के को भी आपके समक्ष रख रहे हैं। तो रायपुर संभाग के सुप्रसिद्ध जलप्रपात देवधारा कहाँ स्थित है? बलौदाबाजार जिले में बारनवापारा अभ्यारण्य के तहत। इसी प्रकार बलौदाबाजार जिले के दक्षिण पूर्व सीमांत क्षेत्र में अर्जुनी ग्राम में जोंक नदी पे जोंक परियोजना का निर्माण किया गया है। दोस्तों, जोंक नदी मूलतः उड़ीसा में इसका उद्गम होता है और राज्य के दक्षिण मध्य उड़ीसा सीमांत क्षेत्र में प्रवाहित होते हुए यह नदी महासमुंद और बलौदाबाजार में प्रवाहित होती है। आगे चलकर शिवरीनारायण के निकट जोंक नदी Mahanadi में मिल जाती है। तो जोंक परियोजना का निर्माण कहाँ किया गया है? बलौदाबाजार जिले में। दोस्तों, इसी प्रकार महासमुंद जिले में कोडार परियोजना है। कोडार नाले पे निर्मित यह परियोजना, जिसका नामकरण वीर नारायण सिंह परियोजना के नाम से किया गया है। महासमुंद जिले में ही केशवा नाले पे केशवा परियोजना का भी निर्माण किया गया है। इसी प्रकार रायपुर में एक विशाल जलाशय है जिसे पेंड्रावन जलाशय कहा जाता है। इस जलाशय में, पेंड्रावन जलाशय में 1909 में एक छोटा सा बांध निर्मित किया गया था, कोल्हान नाला, और जो आसपास के क्षेत्र में सिंचाई का कार्य करता है। पेंड्रावन रायपुर जिले के उत्तरी भाग में कोल्हान नाले पर निर्मित है। इसी प्रकार महासमुंद और रायपुर सीमांत क्षेत्र में Mahanadi पे समोदा बैराज का निर्माण किया गया है। समोदा बैराज आसपास के क्षेत्र में सिंचाई सुविधा को उपलब्ध कराता है। तो दोस्तों, अब आइए हम रायपुर संभाग में गरियाबंद जिले में चलते हैं। सिकासार परियोजना, यह परियोजना पैरी नदी पर निर्मित की गई है। सिकासार परियोजना गरियाबंद पैरी नदी, ये ध्यान रखेंगे, यह भी Mahanadi परियोजना का ही भाग है। इसी प्रकार गरियाबंद में मैनपुर विकासखंड के तहत उदयंती अभ्यारण्य स्थित है। इस अभ्यारण्य का नाम यहां प्रवाहित होने वाली उदयंती नदी के नाम पे किया गया है। उदयंती नदी इसी उदयंती अभ्यारण्य में गोदना जलाशय का निर्माण करती है। गोदना जलाशय, उदयंती नदी, ये आप ध्यान रखेंगे। उदयंती नदी उड़ीसा में प्रवाहित होने वाली तेल नदी की सहायक नदी है। तो दोस्तों, इस क्रम में हम धमतरी जिले में प्रवेश करते हैं। छत्तीसगढ़ का सुप्रसिद्ध छोटा सा जिला धमतरी, किंतु सिंचाई परियोजनाओं के क्षेत्र में और जल संसाधन की दृष्टि में काफी संपन्न। धमतरी जिले में आपके समक्ष जो मानचित्र में दिख रहा है, रूद्रीबैराज 1915, यह धमतरी के निकट Mahanadi पर निर्मित किया गया है। गंगरेल डैम 1978-79 रविशंकर जलाशय के नाम से भी इसे जाने जानते हैं। सिलियारी नदी पे मॉडमसिल्ली परियोजना है, यह भी धमतरी जिले में है। इसके अलावा धमतरी जिले के नगरी विकासखंड के तहत सोंढूर जलाशय सोंढूर नदी पे बनाया गया है, सोंढूर जलाशय। उसी प्रकार Mahanadi धमतरी से कांकेर में जब प्रवाहित होती है तो इसके सीमांत क्षेत्र में Dudhawa Dudhawa जलाशय का निर्माण किया गया है। तो दोस्तों, आपके समक्ष जो चार्ट है यह रायपुर संभाग और वहां की सिंचाई परियोजनाओं, वहां के जलाशय और वहां के जलप्रपात को आपके समक्ष रखता है। आइए हम कुछ परियोजनाओं पर संक्षिप्त में प्रकाश डालते हैं। सिकासार परियोजना, स्थिति पैरी नदी गरियाबंद। विशेषताएं, गरियाबंद जिले में निर्मित इस परियोजना से गरियाबंद, रायपुर और महासमुंद में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। कोडार परियोजना, स्थिति कोडार नदी पे महासमुंद। विशेषताएं, महासमुंद जिले के कौआझर ग्राम के निकट Mahanadi की सहायक कोडार नदी पर निर्मित है। इसका नामकरण वीर नारायण सिंह के नाम पे किया गया है। केशवा परियोजना, केशवा नाला महासमुंद में है। यह एक लघु सिंचाई परियोजना है जो महासमुंद जिले में निर्मित है। जोंक परियोजना, स्थिति जोंक नदी अर्जुनी ग्राम बलौदा बाजार। विशेषताएं, बलौदा बाजार जिले के अर्जुनी ग्राम में इस परियोजना का निर्माण किया गया है, जिससे बलौदा बाजार और महासमुंद जिले में सिंचाई सुविधा प्रदान की गई। बल्लार परियोजना, कन्हैयालाल शर्मा परियोजना, स्थिति कसडोल बलौदा बाजार। विशेषताएं, बलौदा बाजार जिले में निर्मित इस परियोजना से जिले के कसडोल में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। समोदा बैराज रायपुर Mahanadi पर निर्मित है यह बैराज और इस क्षेत्र में इससे सिंचाई की सुविधा और साथ में औद्योगिक क्रियाकलाप के लिए जल आपूर्ति की जाती है। देवधारा जलप्रपात, स्थिति बलमदेई नदी पर बलौदा बाजार। विशेषताएं, बलौदा बाजार के तुरतुरिया में बारनवापारा अभ्यारण्य के मध्य में बलमदेई नदी पे देवधारा जलप्रपात स्थित। दोस्तों ये बड़ा उलझन है क्योंकि देवधारा जलप्रपात गरियाबंद में भी है, लेकिन ये हम बलौदा बाजार बलमदेई नदी की बात कर रहे हैं। गोदना जलप्रपात, स्थिति उदयंती नदी गरियाबंद। विशेषताएं, गरियाबंद जिले के उदयंती अभ्यारण्य में स्थित है। जैतमाई घटारानी जलप्रपात, दोस्तों आप में से कई लोग यहां घुमाए होंगे। प्रकृति के सुरम्य अंचलों में ऊंचे पर्वतों से गिरता हुआ जल मन को आह्लादित कर देता है। रायपुर के निकट रायपुर के निकट गरियाबंद जिले के छुरा विकासखंड में स्थित ये प्रसिद्ध प्राकृतिक सौंदर्य स्थल हैं, जहां अनेक धार्मिक मेले और प्रसिद्ध स्थल हैं। घटारानी, जैतमई, गरियाबंद। दोस्तों छत्तीसगढ़ की सिंचाई परियोजनाओं के इस खंड, जिसमें हमने रायपुर संभाग और सिंचाई परियोजनाओं पे एक संक्षेप में प्रकाश डाला है, आपको पसंद आएगा ऐसा हमारा विश्वास है। अतः आप अपने सुझाव कमेंट के माध्यम से जरूर दें और जिससे कि हम इस कड़ी को और रोचक और उपयोगी बना सकें। इस कड़ी में अगले वीडियो का आप इंतजार करें जो इसी का आगे विस्तारित होगा, जिसमें हम अन्य संभागों की सिंचाई परियोजनाओं पर आपका प्रकाश डालेंगे। Thanks for watching.